नमस्कार, मैं सबकी शिक्षा में आपका बेहद स्वागत करती हूँ। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रही हूँ कि गवर्नमेंट सर्वोदय विद्यालय में किस दिन शुरू होंगे दाखिले। जी हाँ, तो यह दाखिले जो है वो शुरू होंगे 25 मार्च 2023 शनिवार का दिन है। और अब आप मेरे से पूछेंगे कि कब तक चलेंगे यह दाखिले, तो यह दाखिले चलेंगे 31 मार्च 2023 तक, जो कि शुक्रवार का दिन है। जी हाँ, तो 25 को यह दाखिले शुरू होंगे और 31 तक चलेंगे। अगर अगर 31 के बाद भी, सब बच्चों के दाखिले होने के बाद भी अगर सर्वोदय विद्यालयों में सीटें बचती हैं या कुछ सीटें खाली रह जाती हैं तो तो जिन बच्चों को वेटिंग लिस्ट में रखा गया है उनके दाखिले शुरू होंगे 1 अप्रैल 2023 यानी कि शनिवार के दिन से, और यह दाखिले चलेंगे 5 अप्रैल 2023 यानी कि बुधवार के दिन तक। तो दाखिले की जो तिथियां हैं वो 25 से 31 और 1 से 5 तारीख है, लेकिन पहले दाखिला 25 मार्च से 31 मार्च तक होगा। हो सकता है कि 31 मार्च तक ही उनके सारे दाखिले समाप्त हो जाएं, कोई सीटें खाली ना बचें। तो अगर सीटें नहीं बचती हैं तो फिर 1 अप्रैल से 5 अप्रैल वाले दाखिले नहीं होंगे। अगर सीटें खाली बचती हैं तो ही 1 अप्रैल से 5 अप्रैल वाले दाखिले होंगे, वो भी उन बच्चों के जिनको वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। तो यह थी महत्वपूर्ण जानकारी कि 25 मार्च 2023 से जो है दाखिला की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी बिल्कुल अगले दिन ही। जी हाँ, तो 24 को लिस्ट जो है नोटिस बोर्ड पर लगेगी कि किन किन बच्चों को दाखिला मिल सकता है और 25 से ही उन्होंने दाखिला की प्रक्रिया जो है शुरू कर दी है। तो आप 24 को स्कूल ज़रूर जाएं यह देखने कि आपके बच्चे का दाखिला हुआ है या नहीं, आपके बच्चे का नाम है या नहीं। अगर आपके बच्चे का नाम है तो फिर 25 तारीख से जो है आप दाखिले की प्रक्रिया शुरू कर दें। अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। सबकी शिक्षा को सब्सक्राइब करना ना भूलें, घंटी का निशान ज़रूर दबाएं और हमें हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पर भी ज़रूर फॉलो करें। धन्यवाद।